हेलो मेरे प्यारे बच्चों, मैं हूं शुभम from LearnoHub, the free learning platform, जहां पर आप Physics, Chemistry, Maths, Biology सब कुछ पढ़ सकते हो, वो भी absolutely for free at LearnoHub.com। तो चलो शुरू करते हैं। तो बच्चों आज हम लोग करने वाले हैं इस वीडियो में आपकी ICSE Class 8 का चैप्टर नंबर 6 Chemical Reactions के कॉन्सेप्ट्स को पढ़ने के सिलसिले को जारी रखेंगे। ओके, अब इससे पहले वाले वीडियो में हम लोग ने इस चैप्टर के कुछ कॉन्सेप्ट्स पढ़े हुए, मतलब कुछ टाइप्स ऑफ Reactions देखे थे हम लोगों ने, जैसे कि combination reaction, decomposition reaction, displacement reaction. अब आगे के टॉपिक्स पढ़ेंगे हम लोग इस वीडियो में, ओके, और कुछ क्वेश्चंस भी देखेंगे। तो बिना टाइम वेस्ट किए शुरू करते हैं एंड लेट्स रॉक। तो हमारा हम, हम अब तक तो मैंने कौन से टाइप के हम लोग ने Reactions देखे वो तो मैंने बता दिया। अब नेक्स्ट और लास्ट टाइप ऑफ Reaction है हमारा Double Displacement Reaction. अब जैसे Displacement Reaction में कुछ डिस्प्लेसमेंट वाली चीज थी, यहां पर भी डिस्प्लेसमेंट वाली चीज है, पर डबल डबल होगी। मतलब चलो समझते हैं। तो ये ऐसे Reactions है जहां पर दो कंपाउंड्स सॉल्यूशन के अंदर रहेंगे, ओके, और वो नए दो कंपाउंड्स बनाएंगे। तो दो पुराने कंपाउंड सॉल्यूशन के अंदर कुछ करेंगे और दो नए कंपाउंड बनाएंगे, और वो जो कुछ करेंगे वो क्या कुछ है वो बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। यहां पर कैसे ये दो पुराने कंपाउंड्स दो नए कंपाउंड्स में कन्वर्ट होंगे? By the mutual exchange of radicals. Okay, ये वाली चीज आपको समझनी है। तो चलो सिंपल सी चीज है भाई, दो पुराने कंपाउंड्स दो नए कंपाउंड्स में बदलेंगे by mutual exchange of radicals. तो मैं ले रहा हूं मेरे दो पुराने compounds as A and B, मतलब एज ए एंड बी मतलब सॉरी, दो पुराने कंपाउंड्स में से एक पुराना कंपाउंड है ए बी, दूसरा पुराना कंपाउंड है सी डी। अब इनसे नए कंपाउंड्स दो बन रहे हैं। बन कैसे रहे by mutual exchange of radical? आप कहोगे अब सर ये क्या होता है वो तो बताओ। अरे बता तो रहा हूं, देखो ये जो म्यूचुअल एक्सचेंज मतलब क्या, दो मतलब एक्सचेंज हो रहा है म्यूचुअली, ओके। तो अगर कोई, कोई चीज दूसरी की जगह ले रही है तो दूसरी चीज उसकी जगह ले रही है, तो म्यूचुअल एक्सचेंज इसको कहेंगे हम लोग। अब किसका हो रहा है भाई? रेडिकल्स का। तो रेडिकल्स वाली चीज तो हम लोग ने पढ़ ली, करेक्ट। क्लास सिक्स सेवन मतलब सेवेंथ एट से तो पढ़ते आ रहे हैं हम लोग, क्लास सेवेंथ में तो पढ़े ही थे, राइट। तो यहाँ पर ये जो कंपाउंड है हमारा ए बी और ये सी डी, ये दो पुराने कंपाउंड है, ये ये रेडिकल से बने हुए A plus radical B minus radical. Okay, तो ये A plus radical B minus radical का मिलन हो रहा है, ए बी कंपाउंड बन रहा है। C plus radical D minus radical का मिलन हो रहा है, सी डी कंपाउंड बन रहा है। ओके, अब इनमें हो रहा है म्यूचुअल एक्सचेंज ऑफ रेडिकल, तो इसमें मतलब अब यहां पर हो ऐसा रहा है सिलसिला कि ये जो ए है ये भाई साहब, ओके, ये जो ए प्लस रेडिकल है, सॉरी, ये भाई साहब ले रहे हैं जगह सी प्लस की, और ये सी प्लस क्या करेगा, मैंने बताया ना म्यूचुअल, एक दूसरे की जगह लेगा, दूसरा पहले की जगह लेगा। सी प्लस जगह ले रहा है ए प्लस की, बस इतनी ही चीज है, खत्म। ओके, और जब कोई Reaction में ऐसी चीजें होती हुई दिखेंगी आपको, वो होती है Double Displacement Reaction. समझ में आ गई बात? तो ऐसी चीज होने के बाद प्रोडक्ट्स कैसे बनेंगे, चलो देखते हैं। तो ए ले रहा है, सॉरी ए प्लस ले रहा है जगह सी प्लस की। ओके, अब देखो यहां पर मैं ऐसा क्यों कह रहा हूं, ओके, ए प्लस ले रहा है जगह सी प्लस की, क्योंकि देखो ए प्लस जो है वो डी माइनस की जगह नहीं लेगा, क्योंकि अगर ए प्लस डी माइनस की जगह पे आ गया ऐसे, ठीक है, यहां पर सी प्लस है, ए प्लस आ गया डी माइनस की जगह पे, ओके, तो ए प्लस और सी प्लस इल कंपाउंड नहीं बनाएंगे। समझ में आ गई बात? क्योंकि दोनों भी पॉजिटिवली चार्ज रेडिकल्स है भाई, पॉजिटिव को नेगेटिव चाहिए तब जाके उनका मिलन होगा, कंपाउंड बनेगा, ठीक है। तो इसीलिए, इसीलिए मैं कह रहा हूं जो पॉजिटिवली चार्ज रेडिकल है वो पॉजिटिवली चार्ज रेडिकल को ही डिस्प्लेस कर रहा है, ओके, उसको उसके साथ ही एक्सचेंज कर रहा है अपनी जगह, बस इतना ही चीज है, ठीक है। बात समझ में आ गई? तो एक छोटा सा डाउट आपके मन में हो सकता था, मैंने वो क्लियर कर दिया। अब आगे बढ़ते हैं भाई साहब आगे, तो यहाँ पर प्रोडक्ट्स कैसे बनेंगे? ए प्लस गया अगर सी प्लस के जगह पे, तो यहाँ पर क्या हो गया, ए प्लस आ गया अब सी प्लस के जगह पे, ठीक है, और उसके साथ क्या है, डी माइनस, ठीक है, और सी प्लस गया है ए प्लस के जगह पे, तो सी प्लस यहां पर गया, तो मैं यहां पर सी प्लस लिख रहा हूं, वो किसके साथ होगा फिर अब बी माइनस के साथ, क्योंकि ए प्लस के साथ बी माइनस था, ठीक है। तो कंपाउंड कौन सा कौन सा बन गए। अब हम लोग क्या करेंगे, अब जनरल Reaction में मैं और थोड़ा आसानी लेके आने के लिए, मतलब अब ये ऐसे म्यूचुअल एक्सचेंज ऑफ रेडिकल हो रहा है, तो अगर मैं ये प्लस माइनस को हटा दूं, ओके, तो कैसे दिखेगा हमारा Reaction ये, ओके, कुछ ऐसे दिखेगा। अब मैं क्या कर रहा हूं, मैं सब कुछ हटा रहा हूं, प्लस माइनस को हटा दिया मैंने, टिंग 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 टिंग, तो हमारा ये जो जनरल, जनरल Reaction है ये कुछ ऐसे दिखेगा, A B plus C D U C B plus A D, okay. पर इसको समझना है तो ऐसे रेडिकल्स के टर्म्स में ही समझना है, ठीक है। तो वो जनरल Reaction के लिए मैंने आपको बता दिया, पर याद तो रखना है जो मैंने पहले बताया था अभी रेडिकल के टर्म्स में, ठीक है। कैसे था वो, ऐसे कुछ था, A plus B minus C plus D minus, ये इसकी जगह लेगा, ये इसकी जगह लेगा, बन गए हमारे सी प्लस बी माइनस, ठीक है, और फिर ए प्लस डी माइनस, ठीक है, ऐसे। अब ये जो ऐसे टाइप के रिएक्शंस है मैंने आपको बता दिया, अब ये ऐसे होते हैं डबल, Double displacement reaction, जिनमें दो कंपाउंड्स, दो नए कंपाउंड्स बना रहे हैं by the mutual exchange of radicals, ठीक है। पर ये होते हैं भाई दो टाइप के, अब इनके दोनों टाइप्स पढ़ेंगे हम लोग। Double displacement के दो टाइप के, दो टाइप्स कौन से हैं भाई? पहला है प्रेसिपिटेशन Reaction, दूसरा है न्यूट्रलाइजेशन Reaction. बहुत ही बढ़िया टाइप से, ओके, एक एक करके देखेंगे हम लोग। तो प्रेसिपिटेशन Reaction मतलब क्या, ये Double displacement का टाइप है, मतलब क्या हो रहा है भाई, इसमें भी दो पुराने कंपाउंड्स बन रहे हैं, ओके, दो पुराने कंपाउंड्स जो है ए बी और सी डी ले रहा हूं मैं, ओके, ये बन रहे हैं दो नए कंपाउंड्स में, टॉइंग टॉइंग। अब कौन से दो नए कंपाउंड्स है, वही, वही लॉजिक बनेगा। देखो ए बी और सी डी बन रहे हैं, सी बी और ए डी, तो मैं फिर से फिर से वही टाइम पास, मतलब सॉरी टाइम पास नहीं, मैं फिर से फिर से वही वही चीज नहीं कराऊंगा क्योंकि मतलब नहीं ना, हम लोग ने एक बार कर लिया, अच्छे से समझ लिए। तो ये जनरल Reaction मैंने यहाँ पर उठा के वहां पर लिख दिया, A B plus C D, ठीक है, A B plus C D gives C B plus A D, C B plus A D, ठीक है। तो ऐसे दो कंपाउंड्स में म्यूचुअल एक्सचेंज ऑफ रेडिकल होगा और दो नए कंपाउंड्स बनेंगे। पर प्रेसिपिटेशन Reaction ऐसे Double displacement reaction होते हैं जिनमें ये जो दो कंपाउंड्स बन रहे हैं या फिर दो से ज्यादा भी बनेंगे, बता नहीं सकते, मतलब यहां पर तो फिलहाल दो बन रहे हैं। तो प्रेसिपिटेशन Reaction ऐसे Double displacement reaction है जिसमें एक कंपाउंड जो बनेगा, एटलीस्ट एक कंपाउंड, ओके, जो बन रहा है वो होगा इनसोल्यूबल। तो मैं अगर इसको पकड़ लूं तो मैं, तो ये एक कंपाउंड मैं ऐसे कह रहा हूं, ये होता है, ये, ये होगा अगर इनसोल्यूबल, ओके, इनसोल्यूबल मतलब जो घुलेगा नहीं, ओके, उसको कहते हैं हम लोग इनसोल्यूबल। आप कहोगे किसमें सर? सॉल्यूशन में नहीं घुलेगा, ओके, ये सब जो चल रहा है ये सॉल्यूशन में ही चल रहा है, ओके। तो ये जो दो पुराने कंपाउंड्स है, दो नए कंपाउंड में बदल रहे हैं, ये दो कंपाउंड जो पुराने हैं ये सॉल्यूशन में है। तो जब ये कंपाउंड्स बदल रहे हैं नए कंपाउंड्स में, तब सॉल्यूशन में, ओके, ये जो कंपाउंड है वो घुलेगा नहीं। और जब ऐसा डिस्प्लेसमेंट Reaction हो रहा हो जिसमें दो पुराने कंपाउंड सॉल्यूशन के अंदर उनका मिलन होकर दो नए कंपाउंड बन रहे हैं, पर उसमें से एक एटलीस्ट, मतलब एक कंपाउंड, एटलीस्ट एक कंपाउंड ना घुलने वाला हो, तो उसको हम लोग कहते हैं प्रेसिपिटेशन Reaction, ओके। और ये जो होगा ना सीबी जो इनसोल्यूबल है, ओके, या फिर जो कोई भी insoluble compound as a product बनेगा उसको हम लोग कहते हैं प्रेसिपिटेट, बस, ओके। तो Chemical Reaction में प्रेसिपिटेट फॉर्मेशन भी होता है, ये इस Chemical Reaction के उदाहरण से हमें समझ में आ गया, करेक्ट। प्रेसिपिटेट क्या है ये भी समझ में आ गई बात, ठीक है।
ओके, ओवरऑल चीज समझ में आ गई। अब इसको हम लोग क्या करेंगे, थोड़ा बहुत एग्जाम्पल देखेंगे, एक एग्जाम्पल देखेंगे इसको। ओके, ये जो अंग्रेजी में चीज लिखी हुई है वो वही है, two compounds in the solution, दिख रहा है आपको, give rise to insoluble compound as one of the product, give rise to insoluble compound as one of the product. Okay, अब एग्जाम्पल में मैं ले रहा हूं मस्त बढ़िया सा एग्जाम्पल, ये रहा हमारा बेरियम क्लोराइड, ओके, और सोडियम सल्फेट। तो अब मैं इनके फटाफट ऐसे कंपाउंड के नाम लिख रहा हूं। ओके, तो देखो बेरियम टू प्लस में है, क्लोरीन वन माइनस में होता है, तो आप अगर क्रिस क्रॉस करोगे तो बेरियम क्लोराइड का फॉर्मूला मिलेगा, वैसे ही सोडियम सल्फेट का भी मिलेगा। अब बेरियम का अगर आपको पता नहीं होगा ये टू प्लस में होता है तो कोई दिक्कत नहीं, ओके, याद रख लो बेरियम क्लोराइड BaCl2 होता है फिलहाल तो, ठीक है। तो barium chloride plus N A two S O four sodium sulphate, ये हमें देगा, ये हमें देगा barium sulphate plus sodium chloride. Okay, barium sulphate plus sodium chloride. अब इसमें होगा क्या, ये दोनों कंपाउंड सॉल्यूशन के अंदर है, इनमें कुछ म्यूचुअल एक्सचेंज हो रहा है रेडिकल्स का, और ये दो नए कंपाउंड्स बन रहे हैं। पर ये जो दो नए कंपाउंड्स बन रहे हैं इनमें ये बेचारा कंपाउंड बेरियम सल्फेट प्रेसिपिटेट है, मतलब इनसोल्यूबल है सॉल्यूशन के अंदर। तो जैसे कि अगर मैं कहूँ आपको, मैंने बेरियम क्लोराइड और सोडियम सल्फेट को लिया है, ओके, इनका मिलन हो गया, ओके, इनका मिलन होने के बाद, ओके, हाँ ये, ये भूल जाओ, छोड़ो टेस्ट ट्यूब का चीज भूल जाओ, इनका मिलन होने के बाद जो दो नए कंपाउंड बन रहे हैं उनमें से ये एक कंपाउंड है इनसोल्यूबल, ओके, ये सोल्यूबल नहीं हो रहा है सॉल्यूशन के अंदर, तो ये ऐसा ही पड़ा हुआ है, ओके, बेरियम सल्फेट ऐसे सॉल्यूशन के अंदर, ये पूरा सॉल्यूशन है उसके अंदर ऐसा पड़ा होगा, ठीक है। तो ये हो गया अपनी एग्जाम्पल। अब इसमें देखो म्यूचुअल एक्सचेंज कौन-कौन से रेडिकल्स में हुआ है, ओके, आप बताओगे मुझे, ठीक है। पॉज करना, सोचना, Reaction को देखना और फटाफट बता देना, ठीक है, या फिर ट्राई करना, खुद से कोशिश करना इसको आंसर करने की। ओके, चलो आई होप आपने ट्राई किया होगा, आप अच्छे बच्चे हो, ओके, अगर बुरे हो तो ट्राई नहीं किया होगा, ओके, क्योंकि ट्राई करना इंसान की क्या होती है, आदत होनी चाहिए, करेक्ट, उसकी वो अंदर से इनेट नेचर होना चाहिए। तो हमें हमेशा ट्राई करते रहना चाहिए, भले चीजें राइट बने रॉन्ग बने, अगर राइट बन गई तो बढ़िया, अगर रॉन्ग बन गई तो उसे सीख के आगे बढ़ना है, ठीक है। हो गया फिलोसॉफी, आगे आगे बढ़ते। तो यहाँ पर बेरियम क्लोराइड जो है इसमें ये जो बेरियम टू प्लस है, ओके, ये रेडिकल बेरियम क्लोराइड में बेरियम टू प्लस वाला रेडिकल है, ओके। अब मैं ये आपसे पूछ रहा था क्योंकि मैंने आपको बता भी दिया था यहाँ पर, ओके, इसीलिए तो कि बेरियम, बेरियम टू प्लस में है, सी एल टू जो है हमारा क्लोरीन, वो क्लोराइड आयन है सी एल माइनस। यहाँ पर सोडियम तो हमको पता है एन ए प्लस में ही होता है भाई सोडियम, और सल्फेट भी पता है हमको S O four two minus. अब अदला बदली हो रही है तो दिख रहा होगा आपको कि भाई बेरियम सल्फेट के साथ जुड़ा हुआ है, तो बेरियम को अगर सल्फेट के साथ जुड़ना होगा तो सोडियम के साथ एक्सचेंज करना पड़ेगा उसकी जगह, और ध्यान से देखना सोडियम क्लोरीन के साथ जुड़ा हुआ है, तो फिर ये सोडियम आएगा बेरियम की जगह पे, ठीक समझ में आ गई बात? तो बेरियम ने अदला बदली की सोडियम आयन के साथ, तो बेरियम टू प्लस गया यहाँ पर, बेरियम सल्फेट बन गया, बेरियम सल्फेट बन गया, और सोडियम का आयन आ गया यहाँ पर, बेरियम की जगह पे सोडियम क्लोराइड बन गया, तो सोडियम क्लोराइड बन गया। दो प्रोडक्ट कैसे बन गए समझ में आ गई, म्यूचुअल एक्सचेंज कैसे होगी समझ में आ गई। ओके चलो आगे बढ़ते हैं। अब दूसरा टाइप का Double Displacement Reaction है न्यूट्रलाइजेशन Reaction. ये मेरा बहुत फेवरेट Reaction है भाई, बहुत ही सिंपल सा, सादा सा, एकदम प्यारा सा Reaction होता है। इसमें होता है सिंपल सी चीज है, देखो एसिड जो है बेसिस के साथ रिएक्ट करते हैं और सॉल्ट और पानी ही बनाते हैं, सिर्फ सॉल्ट और पानी बनाते हैं। तो जब आपको ऐसा कोई Reaction दिखेगा जिसमें एसिड और बेस ओ मस्त रिएक्ट कर रहे और सॉल्ट और पानी बना रहे, वो है भाई न्यूट्रलाइजेशन Reaction. अब इसमें देखो दो पुराने कंपाउंड्स दो नए कंपाउंड्स बन रहे हैं, जिनमें से देखो ये ऐसा Displacement Reaction होता है, Double Displacement सॉरी Reaction होता है, कौन सा? न्यूट्रलाइजेशन Reaction. ऐसा Double Displacement Reaction है जिसमें दो पुराने कंपाउंड्स, उसमें से एक होगा एसिड एक होगा बेस। क्लिक हो गई बात, ओके। ये दो पुराने कंपाउंड जिसमें से एक होगा एसिड एक होगा बेस, ओके, ये रिएक्ट करेंगे, म्यूचुअल एक्सचेंज होगा इनके अंदर रेडिकल्स का, और बनेंगे दो नए कंपाउंड जिसमें से एक होगा सॉल्ट एक होगा पानी। बस इसको कहते हैं न्यूट्रलाइजेशन Reaction. ठीक है, बात समझ में आ गई आपको ओवरऑल। तो अब यही चीज लिखी है मैंने, एग्जाम्पल्स में देखेंगे। मेरा सबसे फेवरेट एग्जाम्पल, बहुत ही मजेदार एग्जाम्पल है NaOH, ये है मेरा बेस, ओके, और ये है हाइड्रोक्लोरिक एसिड HCl। ये एसिड और बेस का मिलन होगा और इनसे बनेगा सॉल्ट और वाटर। तो सॉल्ट कौन सा बनता है, देखो सिंपल सी चीज है, NaCl, ओके, और वाटर बनेगा H और OH मिला के वाटर, ओके। तो ये बस मेरा लॉजिक है याद रखने का, आप फिलहाल वैसे मत करना, ओके। यहाँ पर आप भी वैसे याद रख सकते हो, पर फटाक से आपको शायद क्लिक नहीं होगा होगा तो मैं थोड़ा सा रेडिकल्स लिख के दिखा देता हूँ आपको थोड़ा बहुत, तो थोड़ा बहुत आइडिया आ जाएगा। Na प्लस है यहाँ पर, OH माइनस रहता है, H प्लस है और ये Cl माइनस है, ठीक है। तो यहाँ पर भी ये दोनों कंपाउंड्स के बीच में एक्सचेंज होगा, म्यूचुअल एक्सचेंज ऑफ रेडिकल होगा। अब देखो प्रोडक्ट्स क्या बन रहे हैं वो देखेंगे, उसके बाद मैं आपको समझाऊँगा किस तरह से एक्सचेंज हो रहा है। तो प्रोडक्ट बन रहा है हमारा NaCl और वाटर, ठीक है। तो NaCl और वाटर। अब देखना आपको समझ में आ गया होगा, Na के साथ Cl जुड़ा हुआ है, तो भाई Na जाएगा H प्लस के जगह पे Cl के साथ जुड़ने के लिए, मतलब Cl माइनस के साथ जुड़ने के लिए, ठीक है। और यहाँ पर H प्लस फिर आएगा Na प्लस के जगह पे, तो देखो Na प्लस बन गया, सॉरी Na प्लस गया Cl माइनस के पास, NaCl हो गया, H प्लस आ गया यहाँ पर OH माइनस के साथ। अब देखो ये H प्लस ऐसे OH माइनस के साथ जुड़ के बनता है भाई पानी, पानी भाई पानी, ठीक है। तो देखो ये NaCl बन गया यहाँ पर आके, Na यहाँ पर आके NaCl बन गया, ठीक है, okay, Na plus Cl minus, NaCl ये गया वहां पर वाटर बन गया, तो NaCl और वाटर, ठीक है। अदला बदली कैसे हुई समझ में आ गया आपको, NaCl और वाटर, ठीक है। अब ऐसे म्यूचुअल एक्सचेंज ऑफ रेडिकल्स हो, ऑफ रेडिकल्स होने के बाद ये बन गए हमारे कंपाउंड्स प्रोडक्ट में। अब देखो ध्यान से, एसिड और बेस रिएक्ट कर रहे हैं टू फॉर्म, इसको हम लोग कहते हैं NaCl salt है भाई, और वाटर वाटर वाटर, देखो वाटर, ओके। तो दो कंपाउंड्स, सॉरी दो कंपाउंड्स एसिड और बेस है, वो सॉल्यूशन के अंदर क्या कर रहे हैं, रिएक्ट कर रहे हैं। किस तरह से रिएक्ट कर रहे हैं कि भाई उनके रेडिकल्स का म्यूचुअल एक्सचेंज हो और फिर दो नए कंपाउंड बना रहे जिसमें से एक है सॉल्ट एक है वाटर। तो ऐसा Double Displacement Reaction होता है न्यूट्रलाइजेशन Reaction, ठीक है। अब इसके अलावा कुछ ऐसे भी Double Displacement Reaction होते हैं, बस लास्ट वाली चीज, बस लास्ट वाली चीज Double Displacement के बारे में, ओके। तो कुछ ऐसे भी Double Displacement वाले रिएक्शंस होते हैं जिनमें गैस भी निकलता है भाई साहब, वेरी गुड, ओके। तो चलो दिखा देता हूं मैं आपको। अगर हम लोग ने ये ऐसा आयरन सल्फाइड ले लिया और सल्फ्यूरिक एसिड ले लिया तो होगा क्या मालूम है, इनका रिएक्शन होगा, इनमें भी म्यूचुअल एक्सचेंज ऑफ रेडिकल्स होगा, ओके। और फिर हमें मिलेगा आयरन सल्फेट और हाइड्रोजन सल्फाइड गैस, ओके। तो यहां पर अब आप बताओगे मुझे कौन से कौन से आयंस के बीच में म्यूचुअल एक्सचेंज हुआ है रेडिकल का। फटाफट चलो पॉज करके बताओ, ओके। मतलब पॉज करो, खुद ढूंढो आंसर, ओके। कमेंट सेक्शन में आप कमेंट भी कर सकते हो, भले मैं देख ना पाऊँ क्योंकि ये प्रीमियर होगा, ओके। मतलब मैं उस टाइम पर प्रेजेंट नहीं होगा, लाइव नहीं होऊंगा, पर आपके कमेंट में तो आंसर तो रहेगा, राइट। तो आपको भी समझ में आ जाएगा आपका राइट है रॉन्ग है, या फिर आप खुद के कॉपी में लिख के रखो, आपको कमेंट नहीं करना रहेगा तो कोई दिक्कत नहीं, ओके। चलो आई होप आपने ट्राई किया होगा, आपको मैं आंसर बता देता हूँ फटाफट। देखो Fe यहाँ पर Fe टू प्लस में है, एस टू माइनस में। कैसे अपन आइडिया लगा सकते हैं मालूम है? देखो सिंपल है, क्रिस क्रॉस मेथड का उल्टा करना है। अब देखो सल्फर हमको पता है, अगर उसका रेडिकल देखना तो सल्फाइड होता है एस टू माइनस। आयरन के बारे में थोड़ी सी हमें डाउटफुलनेस होती रहती है क्योंकि भाई ये टू प्लस में है या थ्री प्लस में है इसका रेडिकल, मतलब एफ ई टू प्लस है एफ ई थ्री प्लस है। कैसे थोड़ा श्योर हो सकते हैं हम लोग? दूसरे वाला रेडिकल देखने का, उसके सामने वाला भाई साहब, सामने वाला तो सल्फर, सल्फर का होता है सल्फाइड, सल्फाइड होता है एस टू माइनस ही सिर्फ। तो भाई एस टू माइनस मैंने ले लिया, तो अब एस टू माइनस को अगर आयरन के साथ जोड़ना होगा तो आयरन को भी टू प्लस होना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पर एक ही आयरन है, एक ही सल्फर एटम है। तो बस क्रिस क्रॉस का उल्टा करना है। देखो क्रिस क्रॉस में कैसे होगा, प्लस माइनस तो उड़ जाएगा, ठीक है, और दोनों भी सेम सेम है तो ये भी कट कुट हो जाएगा, वन वन हो जाएगा, तो एफ ई एस बन जाएगा। तो देखो एफ ई एस बन गया कंपाउंड, ओके। तो ये क्रिस क्रॉस मेथड से हमको एफ ई एस मिल गया, एफ ई एस से हमको क्रिस क्रॉस मेथड में आना है, मतलब ये रेडिकल से हमको कंपाउंड का फॉर्मूला मिल गया, फॉर्मूला को देख के हमको थोड़ा रेडिकल्स को तक पहुंचना आना चाहिए। तो ये कैसे आएगा, जब आप एक रेडिकल को लिखोगे तो दूसरा रेडिकल थोड़ा बहुत दिमाग लगा के यहाँ पर हमको सोचना पड़ेगा कि भाई दूसरे रेडिकल के ऊपर चार्ज कितना होना चाहिए जिसकी वजह से वो ये वाले एग्जिस्टिंग रेडिकल के साथ मिलन करके ओके इस ये वाला कंपाउंड का फॉर्मूला बने। ठीक है, थोड़ा बहुत दिक्कत वाली चीज है पर आप अगर थोड़ा दिमाग लगाओगे तो हो जाएगा। ठीक है, ये हम लोग ने पढ़ा भी है जब हम लोग क्रिस क्रॉस मेथड देख रहे थे ना, तब भी मैंने समझाया था आपको लैंग्वेज ऑफ Chemistry वाले हमारे पिछले वाले चैप्टर में। फिर भी यहाँ पर एक बार बता देता हूँ, देखो ये Fe है, सल्फर है, सल्फाइड का टू माइनस है। ठीक है, तो ये सल्फाइड का टू माइनस को Fe का कौन सा चार्ज लगेगा, यहाँ पर मैं एक्स लिख रहा हूँ, पॉजिटिव चार्ज से ही वो जुड़ेगा, नेगेटिव चार्ज पॉजिटिव चार्ज रेडिकल के साथ जुड़ेगा। ओके, पर हमको पता नहीं कितना। अब ये एक्स ऐसा होना चाहिए कि भाई हमारा कंपाउंड का फॉर्मूला एफ ई एस होना चाहिए, इसका मतलब एक ही आयरन एक ही सल्फर। तो मैं यहाँ पर एक लिख रहा हूँ, एक आयरन, ठीक है, एक सल्फर, ठीक है, ओके। तो अब देखो one into two minus two minus होगा, तो टोटल टू माइनस है सल्फर के पास, इसके पास भी वन इंटू एक्स प्लस, तो ये वन इंटू जो एक्स प्लस है ये टू प्लस होना चाहिए। ठीक है, तो ये टू प्लस कब होगा, जब हमारा एक्स प्लस टू प्लस होगा। तो अगर मैं एक्स की जगह पे यहाँ पर टू लिख दूं, ठीक है, यहाँ पर टू लिख दूं, तो देखो हो जाएगा one into two plus, total charge कितना हो गया two plus, one into two minus two minus. Okay, तो बस बात खत्म हो गई। तो अब हमको समझ में आ गया कि एफ ई टू प्लस है, एस टू माइनस है, समझ में आ गई बात। तो फॉर्मूला से लेके एफ ई एस फॉर्मूला से लेके हम लोग ने आ गए रेडिकल्स के चार्ज तक पहुंच गए। ठीक है, चलो आगे बढ़ते। तो ऐसा ही इस्तेमाल करना है हमको थोड़ा सा दिमाग और निकालना है रेडिकल का चार्ज, ताकि हम बता पाए भाई कौन से रेडिकल के बीच में म्यूचुअल एक्सचेंज हो रहा है। वैसे तो ऐसे टाइप के क्वेश्चंस तो मोस्टली पूछे नहीं जाएंगे, पर फिर भी अगर आपकी अंडरस्टैंडिंग को चेक करने के लिए पूछ लिया इन केस तो आपको आना चाहिए, इसलिए मैंने बता दिया। तो F E two plus S two minus, ये दो म्यूचुअल, ये, ये दो रेडिकल्स है सॉरी, और यहाँ पर देखो सल्फ्यूरिक एसिड में एच प्लस होगा, ओके, और S O four two minus होगा। ठीक है, अब मैं सिर्फ रेडिकल्स लिख रहा हूं, मैं नंबर ऑफ रेडिकल्स की बात नहीं कर रहा हूं। अब देखो H प्लस होगा, S O four two minus होगा, क्यों? क्योंकि देखो S O four two minus है, तो अगर सेम आप इस तरह से आप अप्लाई करोगे दिमाग तो H प्लस वाला है यहाँ पर, समझ में आएगा। वैसे भी कोई दिक्कत नहीं लगाने की इतनी दिमाग, क्योंकि देखो हमको तो पता है H तो प्लस नहीं होता है, एक तो H प्लस होगा या फिर H माइनस होगा रेडिकल। ठीक है, अब यहाँ पर क्योंकि सल्फेट टू माइनस आया है तो हाइड्रोजन का रेडिकल जो है वो पॉजिटिव ही होना चाहिए। पॉजिटिव में हाइड्रोजन का रेडिकल सिर्फ H प्लस ही होता है, खत्म खत्म। ओके, तो H plus S O four two minus, समझ में आ गई बात। अब म्यूचुअल एक्सचेंज किसमें किसमें हो रहा है, किसके साथ हो रहा है, देखो F E S O four दोनों चिपक रहे, इसका मतलब Fe जा रहा है हाइड्रोजन आयन के जगह पे, तभी जाके ये Fe जाएगा यहाँ पर, तो F E S O four बनेगा। ठीक है, और हाइड्रोजन आ रहा है F E two plus ion के जगह पे, क्योंकि ये हाइड्रोजन जुड़ रहा है सल्फर के साथ और हाइड्रोजन सल्फाइड बन रहा है। देखो दिख रहा है हाइड्रोजन सल्फाइड। ओके, तो दोनों प्रोडक्ट से हमको समझ में आ गया भाई किसमें एक्सचेंज हो रहा है, तो ये जा रहा है यहाँ पर, ये जा रहा है यहाँ पर, बात बन गई, ठीक है। अब यहाँ पर मैं बताने की कोशिश ये कर रहा था कि कुछ कुछ ऐसे Double Displacement Reaction भी होते हैं। दिख रहा है आपको Double Displacement Reaction हुआ है ना, म्यूचुअल एक्सचेंज ऑफ रेडिकल हुआ, दो पुराने कंपाउंड से दो नए कंपाउंड्स दिए, बस इतना ही होता है Double Displacement Reaction, करेक्ट। दो पुराने कंपाउंड दो नए कंपाउंड्स देंगे by mutual exchange of radicals, तो हो गया भाई mutual exchange of radicals. Okay, solution के अंदर ये कंपाउंड होंगे। अब ये Double Displacement Reaction है पर इसमें गैस भी निकल रहा है, तो मैं यही बता रहा था कि कुछ ऐसे भी Double Displacement Reaction होते हैं जिसमें गैस निकलती है, करेक्ट, ठीक है, बात समझ में आ गई, क्लियर, मजा आ गया। ओके, तो हम लोग अभी टाइप्स ऑफ Reaction इसको हम लोग ने कंप्लीट कर लिया इस, इस टॉपिक को। ओके, तो अब अगला टॉपिक हमारा है जो कि और इंटरेस्टिंग है, वो है भाई energy changes in the chemical reaction. Okay, तो फिलहाल तक हम लोग ने अच्छे खासी इंफॉर्मेशन ले लिया, अच्छा खासा नॉलेज ले लिया, कॉन्सेप्ट सीख लिए अलग-अलग Reaction के, ओके, अलग-अलग टाइप ऑफ Reactions के। अब Chemical Reaction में एनर्जी चेंजेस के बारे में थोड़ा बहुत पढ़ना शुरू करते हैं। ओके, तो अब देखो एक सिंपल सा लॉजिक होता है, Chemical Reaction होती कैसी है ना, ये थोड़ा बहुत आपको इंसाइट आ जाएगा, ये थोड़ा बहुत आपको समझ में आ जाएगा ये टॉपिक समझ के। ओके, मजेदार है। तो यहाँ पर अब शुरुआत करेंगे हम लोग Chemical Reaction से। तो सा-, सिंपल सा Chemical Reaction अगर मैं ले रहा हूँ, उसमें हमारा एक रिएक्टेंट है आर नाम का, ओके, प्रोडक्ट है भाई पी नाम का, मतलब कुछ रिएक्टेंट्स है जो प्रोडक्ट में बदल रहे हैं। ओके, तो मैं एकदम सिंपल से फॉर्म में अपन रिप्रेजेंट करते हैं ना Reaction को, रि-, रिएक्टेंट्स गिव्स प्रोडक्ट्स, ऐसे मैंने लिख रहा। तो अब इसके लिए ना मैं एक Reaction भी लेता हूँ, ओके, थोड़ा बहुत आपको समझने में आसानी होगी। तो ये मीथेन है, ये ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट कर रहा है, तो ये हमारे रिएक्टेंट्स हो गए। ओके, अब हीट करने पर ये रिएक्ट, मतलब ये हीट, हीट भी करना पड़ता है, ठीक है, तो मीथेन ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करता है, ओके, हीट भी करना पड़ रहा है हमको। अब ये रिएक्ट करके क्या बना रहा है हमको, क्या दे रहा है, कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर वेपर दे रहा है, ठीक है, ये दो प्रोडक्ट्स दे रहा है हमें, मीथेन ऑक्सीजन के साथ, कार्बन डाइऑक्साइड वाटर वेपर। अब ये जो सिलसिला है जिसमें देखो क्या हो रहा है, ये हमारे दो रिएक्टेंट्स ये बन रहे हैं दो प्रोडक्ट्स में। अब जब कभी Chemical Reaction होती है तो जो रिएक्टेंट्स है ये नए सब्सटेंसेस में बदलते हैं, करेक्ट। तो ये जो पुराने सब्सटेंसेस जो हमें दिख रहे हैं इनमें कुछ तो बदलाव आता है, करेक्ट, ये वैसे रहते नहीं है। फॉर एग्जाम्पल अब हम लोग, अब मैं आपको बता दूँ कि ये जो हमारा मीथेन है सी एच फोर, ओके, तो अब ये कैसे बना हुआ है, एक थोड़ा सा एक इंसाइट दे देता हूँ मैं आपको, ओके, मतलब एकदम बेसिक सा इंसाइट। तो यहाँ पर हमारा मीथेन है, एक कार्बन चार हाइड्रोजन के साथ ऐसे जुड़ा हुआ है, तो ये हो गया सी एच एक दो तीन चार, चार हाइड्रोजन, इसलिए सी एच फोर। तो ये एक कार्बन चार हाइड्रोजन के साथ जुड़ा हुआ है। अब ये जो इन एटम्स के बीच में, ओके, ये कार्बन और ये हाइड्रोजन है, ये कार्बन और ये हाइड्रोजन, ये कार्बन और ये हाइड्रोजन, ये कार्बन और ये हाइड्रोजन, ओके। तो सपोज मैं अगर बोल रहा हूं आपको ये कार्बन है और ये जो हाइड्रोजन है, इनके बीच में एक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है, ओके, जिसकी वजह से ये दोनों, ओके, एक दूसरे के करीब है, ओके, ये दोनों एटम्स ऐसे एक दूसरे के करीब है, ओके, मतलब हेल्ड है अच्छे से, और ये हेल्ड है इसीलिए ये एक मॉलिक्यूल के फॉर्म में बने हुए हैं। बने हुए हैं मतलब टिके हुए हैं, ऐसे समझ लो। तो ये कार्बन और ये हाइड्रोजन के बीच में एक अट्रैक्टिव फोर्स है, ये कार्बन और ये हाइड्रोजन के बीच में है, ये कार्बन और ये हाइड्रोजन के बीच में, ओके, और इसी कार्बन और इसी हाइड्रोजन के बीच में भी है ये, ओके, और इन ऐसे अट्रैक्टिव फोर्सेस की वजह से ये एक कार्बन चार हाइड्रोजन से जुड़ा हुआ है, ओके, और ये मॉलिक्यूल ऐसे ठीक से अब मतलब एग्जिस्ट कर रहा है, ओके। अगर ये अट्रैक्टिव फोर्सेस नहीं होते कार्बन और हाइड्रोजन के बीच में, तो भाई कार्बन अलग हाइड्रोजन कुछ अलग जगह पे होते, तो molecule as a whole exist ही नहीं करता, मतलब ये मॉलिक्यूल एग्जिस्ट नहीं करता, ओके, जो बना हुआ है अलग अलग एटम से। अब ये जो अट्रैक्टिव फोर्स मैं की बात कर रहा हूं ना कार्बन और हाइड्रोजन के बीच में, ओके, ये एक कार्बन और ये चार हाइड्रोजन जो दिख रहा है आपको इनके बीच में, इसी को कहते हैं बॉन्ड, केमिकल बॉन्ड, ठीक है। ये होता है भाई केमिकल बॉन्ड। अब जब chemical reaction, sorry chemical bond, अब जब Chemical Reaction होती है, इसका मतलब रिएक्टेंट्स का बदलाव होता है इनटू प्रोडक्ट्स। तो ये जो रिएक्टेंट के जो मतलब ये जो रिएक्टेंट्स होते हैं ना, ओके, ये रिएक्टेंट मॉलिक्यूल्स में ये जो एटम्स है, इन एटम्स के बीच में तोड़म ताड़ी हो जाती है बॉन्ड की, ओके। तो जब ये मीथेन ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट कर रहा है कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर वेपर बनने के लिए ना, तो आप देख रहे हैं यहाँ पर कार्बन हाइड्रोजन के साथ जुड़ा हुआ है, पर यहाँ पर कार्बन तो ऑक्सीजन के साथ जुड़ा हुआ है ना। तो फिर ये जो रिएक्टेंट में जो हमारा कार्बन है, जिस जो हाइड्रोजन से जुड़ा हुआ है, इस कार्बन को अब इन हाइड्रोजन से छुटकारा पाना होगा। तो ये क्या करेगा, तो, तो छुटकारा पाना होगा मतलब पहले इसको छुटकारा दिलाना पड़ेगा, तब जाके ये कार्बन ऑक्सीजन के साथ जुड़ेगा। तो ये छुटकारा कैसे मिलता है, बॉन्ड ब्रेक होने पर। तो हमेशा Chemical Reaction में होता क्या है, रिएक्टेंट मॉलिक्यूल्स जो है इनके एटम्स के बीच का बॉन्ड टूटता है, ओके, इनका लगाव टूटता है, तभी तो जाके ये एटम्स किसी दूसरे एटम्स के साथ जुड़ेंगे और नया कंपाउंड बनाएंगे। सिंपल सी बात है ना। तो ये जब बॉन्ड टूटता है ना भाई साहब, तब एनर्जी लगती है, लगती है मतलब रिक्वायर्ड होती है। तो एनर्जी यहाँ पर एब्जॉर्ब की जाती है और फिर ये बॉन्ड्स टूटते हैं, ठीक है। तो बॉन्ड टूटने के लिए एनर्जी लगती है इस मॉलिक्यूल को, ठीक है। तो ये एनर्जी लगी, लगी भाई इस बॉन्ड को तोड़ने के लिए, इस बॉन्ड को तोड़ने के लिए भी, ओके। तो याद रखना बॉन्ड ब्रेक होते हैं between the atoms of the reactant. देखो बॉन्ड ब्रेक हो रहे हैं between the atoms of the reactant, और जब बॉन्ड ब्रेक होता है तब एनर्जी लगती है। तो ये एनर्जी लगती है मतलब एनर्जी एब्जॉर्ब की जाती है बॉन्ड को तोड़ने के लिए। आप ये सोचो ना, अट्रैक्टिव फोर्स है ना, एकदम कस के पकड़े हुए हैं सारे एटम्स एक दूसरे को, ये कार्बन हाइड्रोजन को कस के पकड़ा हुआ है, ओके। तो कस के पकड़ा हुआ है तो इनको दूर करने के लिए क्या करना पड़ेगा भाई, कार्बन को इस तरफ से खींचो, हाइड्रोजन को इस तरफ से खींचो, करेक्ट। तो खींचना पड़ेगा ना, तो एनर्जी लगानी पड़ेगी, इसीलिए एनर्जी इज रिक्वायर्ड। ऐसे याद रखो, खत्म। सारी चीजें नेचर, नेचर में जो भी चीजें हमको दिख रही है ना, वैसे ही कुछ ये एटम्स बिहेव करते रहते हैं, क्योंकि ये भी थोड़ी कोई दूसरे ग्रह के हैं, दूसरे प्लेनेट से आए, यार ये भी तो अपने ही एटम्स ही तो है, करेक्ट। अपने जैसे ही बिहेव करेंगे वैसे ही कर रहे हैं अभी, ओके। लगाव को दूर करना पड़ेगा तो भाई फोर्स लगाना पड़ेगा, मतलब एनर्जी लगानी पड़ेगी, सॉरी एनर्जी लगानी पड़ेगी उनको दूर करने के लिए, तो एनर्जी रिक्वायर्ड है। अब वैसे ही जब आप देख रहे हो यहाँ पर कार्बन हाइड्रोजन के साथ जुड़ा हुआ है, पर यहाँ पर प्रोडक्ट में तो कार्बन ऑक्सीजन के साथ जुड़ा हुआ है, तो ये कैसे जुड़ा होता है? देखो कार्बन ना ये ऑक्सीजन के साथ कुछ ऐसे ऐसे बॉन्ड्स फॉर्म करता है, ओके। तो अब ध्यान मत देना मैंने दो डंडियां लगाई है, ऐसे समझ लो ये बॉन्ड्स ही है, ठीक है, ये भी बॉन्ड्स ही है, ओके। अब इतना डिटेल में जाना नहीं कि क्या है ये दो, दो डंडियों का मतलब क्या है, एक डंडी का मतलब क्या है, इतना जाना नहीं डिटेल में, ये भी बॉन्ड ही बन रहे हैं। पर यहाँ पर कार्बन का ऑक्सीजन के साथ बॉन्ड बन रहा है, राइट। यहाँ से छुटकारा मिल गया कार्बन को। अब कार्बन को प्रोडक्ट बनना है कार्बन डाइऑक्साइड में बदलना है कार्बन को, तो कार्बन डाइऑक्साइड में बदलने के लिए कार्बन को ऑक्सीजन के साथ बॉन्ड बनाना पड़ेगा। तो जब भी Chemical Reaction होता है तब प्रोडक्ट तो फॉर्म होता है। तो प्रोडक्ट कैसे फॉर्म होता है? प्रोडक्ट जब फॉर्म होता है तब जो एटम्स है उनके बीच में बॉन्ड फॉर्म होता है, ठीक है। तो देखो bonds are formed between the atoms, ठीक है, टू गिव प्रोडक्ट्स। ठीक है, जैसे carbon dioxide, carbon dioxide CO2, ठीक है। अब जब कभी भी बॉन्ड बनता है एटम्स के बीच में, जैसे कि यहां पर कार्बन और ऑक्सीजन के बीच में बॉन्ड बन रहा है, तब एनर्जी दी जाती है, एनर्जी रिलीज की जाती है, ठीक है। बात समझ में आ गई? ओके, ये बस आपको याद रखना है। अब ऐसा क्यों हो रहा है? ओके, तो एक छोटी सी बात समझ लेना, यहां पर जब बॉन्ड फॉर्म होता है ना तब ये ज्यादा एकदम स्थिर हो जाते हैं, ज्यादा स्थिर हो जाते हैं। तो ज्यादा स्थिर हो जाते हैं तो इनको ज्यादा एनर्जी चाहिए नहीं होती, इसलिए ये एनर्जी दे देते हैं, ओके। तो इतना डेप्थ में जाना नहीं है कि भाई यहाँ पर एनर्जी रिलीज क्यों होती है फिलहाल तो अभी इस लेवल पर, पर आपको याद रखना है जैसे यहाँ पर एनर्जी लगती है बॉन्ड तोड़ने को, तो ऐसे ऐसे ही जब बॉन्ड बनता है तब एनर्जी दी जाती है, ठीक है। अब ये जो बॉन्ड देखो, Reaction जब होगा तब ये बॉन्ड की टूटम टूटाई होगी, बॉन्ड की बना बनाई भी चले, चलते रहेगी। ओके, तो यहाँ पर बॉन्ड टूट रहे हैं मीथेन मॉलिक्यूल में, ऑक्सीजन के मॉलिक्यूल में, यहाँ पर बॉन्ड बन रहे ताकि ये कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर वेपर निकले। तो जब बॉन्ड टूट रहे हैं तब ओहो हो हो एनर्जी लग रही है, जब बॉन्ड बन रहे हैं तब वाओ एनर्जी दी जा रही है। इसका मतलब Chemical Reaction जब हो रहा है तब भाई एनर्जी लगती, लग रही है बॉन्ड ब्रेक करने के लिए, और एनर्जी दी जा रही है बॉन्ड बनने के बाद प्रोडक्ट्स जब बन रहे हैं तब। बात समझ में आ गई यहां तक? पर अगर हम लोग देखें तो हर एक Reaction में अगर हम लोग ये एनर्जीज को कंपेयर करें, ओके, एनर्जी को कंपेयर करें तो इस Reaction में अक्सर हो क्या रहा है मालूम है? सपोज, सपोज मैं कह रहा हूं यहां पर 500 एनर्जी ली जा रही है बॉन्ड को तोड़ने के लिए, पर जब प्रोडक्ट्स बन रहे हैं तब जो बॉन्ड फॉर्म हो रहे हैं तब भाई साहब ये बॉन्ड जो मतलब ये जो, ये जो फॉर्म हो रहे हैं ना, तब रिलीज हो रही है हजार एनर्जी। ओके, मतलब एनर्जी हजार हो, एनर्जी रिलीज हो रही है सपोज हजार। ओके, तो हो क्या रहा है भाई? तो एक अगर हम लोग देखें नेट वैल्यू देखें एनर्जी की जब Reaction हो रहा है तब, तो 500 अगर लग रहा है तो 1000 दे भी रहा है। ठीक है, तो मतलब नेट क्या हो रहा है, अगर मैं इस 1000 को ऐसे लिख दूं 500 और 500 दोनों में, मतलब दो 500 लिख दूं, ठीक है, यहां पर रिएक्टेंट के साइड पर मैं एक 500 लिख रहा हूं क्योंकि 500 एनर्जी लग रही है, ये प्रोडक्ट के साइड में दो 500 लिख रहा हूं क्योंकि 1000 एनर्जी जा रही है। पर देखो अगर मैं इसको बैलेंस करना चाहूं, ओके, तो मैं अगर ऐसा ऐसा कर सकता हूं ना, यहाँ पर के 500 और यहाँ पर के 500 काट दिए मैंने, तो मुझे नेट समझ में आएगा कि कितनी एनर्जी, ओके, मतलब एनर्जी के साथ क्या हो रहा है, नेट एनर्जी रिलीज हो रही है या एब्जॉर्ब हो रही है। ओके, तो मैंने क्या किया, दोनों तरफ एनर्जीज लिखी, ठीक है, अब मैंने काट दिया, ओके, यहां पर जितनी एनर्जी थी और यहां पर जितनी एनर्जी थी मैंने देखा, okay, net energy find out करने के लिए, तो मुझे क्या समझ में आया, देखो नेट एनर्जी जब भी फाइंड आउट करेंगे हम लोग, ओके, अगर दोनों side energy same to same है, यहां पर भी जितनी एनर्जी लगी उतनी एनर्जी यहां पर दी जा रही होगी, ओके, तो फिर तो भाई फिर एनर्जी चेंज हुआ ही नहीं, करेक्ट। पर ऐसा तो होता नहीं है Chemical Reaction में, ओके, Chemical Reaction में हमेशा एनर्जी चेंज हमें दिखेगा, अगर वैसा नहीं है तो भाई Chemical Reaction में ऐसा नहीं होगा, ठीक है, ओके, बात समझ में आ गई। तो एनर्जी चेंज है मतलब एक तो एक पॉइंट ऑफ मतलब ऐसा हो सकता है कि भाई एनर्जी जो लग रही है वो कम है और दी जा रही है वो ज्यादा है, या फिर जो एनर्जी लग रही है वो ज्यादा है और दी जा रही है वो कम है। तो पहला हम लोग ने केस देख लिया, पहला हम लोग केस देख रहे हैं जिसमें एनर्जी जो लग रही है वो कम है, दी जा रही है वो ज्यादा है। तो नेट अगर मैं एनर्जी देख रहा हूं तो ज्यादा एनर्जी दी जा रही है ना, तो इसका मतलब net energy, net energy change क्या हो रहा है, यहां से मैंने 500 काट दी, यहां से मैंने 500 काट दिए, तो टोटल अब एनर्जी बची कितनी, सिर्फ यहां पर 500 बची, और ये 500 क्या हो रही है, एनर्जी जा रही है। तो नेट एनर्जी चेंज क्या है, रिलीज ऑफ एनर्जी। ओके, अगर, अगर सिनेरियो उल्टा कर दे, अगर यहां पर सपोज, ओके, इस Reaction में तो वैसे होता नहीं है, पर मैं बता रहा हूं आपको, ओके, सॉरी, अगर यहाँ पर सपोज कोई एक अजीब Reaction, अब कोई मतलब और दूसरा एक Reaction है सपोज, ओके, ए और बी ये रिएक्टेंट्स है हमारे, सी और डी ये प्रोडक्ट्स में बन रहे हैं। ओके, जब ये रिएक्टेंट्स बन रहे तब जो बॉन्ड ब्रेकिंग हो रही है, अब ये ए बी को ध्यान मत देना, मतलब ये ए क्या है, एलिमेंट है, कंपाउंड, ये मैं बता रहा हूँ। सपोज ये ए है मीथेन, ये बी है ऑक्सीजन, ऐसे समझ लो। या फिर कोई दूसरा Reaction हम लोग अगर सोचे जिसमें एनर्जी एब्जॉर्ब की जाती है, ओके, तो उस वाले टाइप के Reaction के बारे में बात कर रहा हूँ जिसमें, ओके, मतलब ऐसे समझ लेना यहाँ पर इन शॉर्ट कि ए हमारा एक रिएक्टेंट है, बी हमारा एक रिएक्टेंट है, सिंपल शब्दों में। फिर ये सी हमारा एक रिएक्टेंट है, डी हमारा, सॉरी, सी हमारा एक प्रोडक्ट है, डी हमारा एक प्रोडक्ट है, ठीक है। तो ये ए और बी ये जो रिएक्टेंट्स है इनमें बॉन्ड ब्रेकिंग हो रही होगी, ओके, Reaction जब हो रही है तब, तब इसको कुछ एनर्जी लग रही होगी। अब इसको एनर्जी लग रही है सपोज 1000, अब ये जो बॉन्ड फॉर्म हो रहा है, ओके, सी और डी ये प्रोडक्ट्स बनने के लिए, तब ये जो एनर्जी रिलीज हो रही है ये है 500। तो अब मैं इस 1000 को 500 500 में लिख दूं, ठीक है, ठीक है, थोड़ा सा सिंपल सा मैथ आ रहा है ना इसमें, बस बाकी कुछ नहीं। तो अब मैं नेट एनर्जी चेंज देखना चाहूँ तो क्या होगा, यहाँ से 500, यहाँ से 500 मैंने काट दिए, तो अब एनर्जी बची कहाँ पर, इस तरफ बची 500, 500 एनर्जी बची, वो क्या हो रही है, एब्जॉर्ब हो रही है। तो नेट एनर्जी क्या हो रही है, एब्जॉर्ब हो रही है Reaction में। तो Reaction में हो रहा क्या है, एक तो एनर्जी एब्जॉर्ब होगी जैसे इस केस में हो रही है, या फिर एनर्जी रिलीज होगी। मतलब नेट एनर्जी चेंज जो हमें दिखाई देगा Reaction के अंदर, ये एक तो होगा एब्जॉर्प्शन ऑफ एनर्जी या फिर रिलीज ऑफ एनर्जी। बस ये चीज हमें समझनी थी, ठीक है, बात समझ में आ गई। अब हमेशा हमेशा ऐसा होगा, Reaction जब भी हो रहा है एनर्जी चेंज दिखेगा हमें, और एनर्जी चेंज इस तरह से दिखेगा कि भाई एक तो एनर्जी एब्जॉर्ब हो रही है या फिर एनर्जी रिलीज हो रही है। ओके, ठीक है। तो अब इसका मतलब जब, जब कभी एनर्जी एब्जॉर्ब होती है तब थोड़ा बहुत रिएक्टेंट और प्रोडक्ट के एनर्जी को कंपेयर करना, कर, करना तो बनता है, राइट। ओके, तो अगर सपोज Reaction में एनर्जी क्या हो रही है, नेट एनर्जी एब्जॉर्ब हो रही है, तो नेट एनर्जी एब्जॉर्ब हो रही है मतलब ये रिएक्टेंट के साइड पर एनर्जी एब्जॉर्ब दिख रही है हमें। देखो यहाँ पर नेट एनर्जी एब्जॉर्ब हो रही है ना, तो रिएक्टेंट के साथ मैंने एनर्जी लिखी, करेक्ट। तो यहाँ पर भी मैं नेट एनर्जी एब्जॉर्ब हो रही है ऐसे कह रहा हूं मैं, तो रिएक्टेंट के साथ मैंने एनर्जी लिख दी, ठीक है। और फिर यहाँ पर इज इक्वल्स टू प्रोडक्ट था, क्योंकि प्रोडक्ट के बाजू में तो कुछ एनर्जी है नहीं। समझ में आ गया आपको बात? यहाँ पर मैंने कहा ना एनर्जी एब्जॉर्ब हो रही है इस Reaction में, तो एनर्जी एब्जॉर्ब हो रही है मतलब देखो 500 एनर्जी एब्जॉर्ब हो रही है, कि ये तो कट हो गया, ये तो कट हो गया, तो 500 एनर्जी एब्जॉर्ब मतलब मैंने इसको ई लिखा, ई प्लस रिएक्टेंट्स लिख दिया मैंने, ठीक है, ई प्लस रिएक्टेंट्स। फिर प्रोडक्ट के केस में एनर्जी नहीं बची है तो सिर्फ प्रोडक्ट्स, गिव्स प्रोडक्ट्स, तो गिव्स प्रोडक्ट्स पी। तो अब ऐसे केसेस में क्या होगा, देखो जाहिर सी बात है, सिंपल सी बात है, रिएक्टेंट्स के पास भी कुछ एनर्जी है, ठीक है, समझ लेना, रिएक्टेंट के पास भी थोड़ी बहुत तो एनर्जी है।
इसमें और एनर्जी ऐड हो रही है, ओके, और फिर ये जो एनर्जी है ना ऐड होने के बाद, ये पहली वाली है रिएक्टेंट की, इसमें ये और एनर्जी ऐड हो रही है, देखो रिएक्टेंट की है ये एनर्जी, ठीक है, इसमें ये एनर्जी ऐड हो रही है, और फिर ये ऐड होने के बाद जो टोटल एनर्जी हो रही है ये हो रही है प्रोडक्ट्स की, तो ये टोटल है भाई प्रोडक्ट का। तो अब आपको समझ में आ गया होगा, प्रोडक्ट, प्रोडक्ट की एनर्जी इतनी, रिएक्टेंट की एनर्जी इतनी, इसका मतलब प्रोडक्ट की एनर्जी ज्यादा है देन रिएक्टेंट। तो जब कभी एनर्जी एब्जॉर्ब होती है Chemical Reaction में, ओके, जब कभी नेट एनर्जी चेंज हमें ऐसा दिख रहा है कि भाई एनर्जी एब्जॉर्ब हो रही है, तो प्रोडक्ट की, प्रोडक्ट का जो एनर्जी है वो ज्यादा होगा देन द रिएक्टेंट। अब उसी को उल्टा कर दो, अगर, अगर मैं कह रहा हूं रिएक्टेंट, ओके, मतलब अ-, अगर मैं कह रहा हूं जैसे कि इस वाले केस में कि नेट एनर्जी चेंज जो है वो रिलीज ऑफ एनर्जी है, ठीक है, तो यहां पर अब, अब मैं ऐसे लिख देता हूं ना, यहां पर था पा-, 500 था, ओके, आप पीछे जाके देख लेना, 500 प्लस 500 था, राइट, यहाँ पर 500 था सिर्फ, ओके, ये 500 ये 500 कट हो गए थे, ठीक है। तो अब रिएक्टेंट की तरफ तो सिर्फ रिएक्टेंट्स बचे हैं, तो रिएक्टेंट्स गिव्स प्रोडक्ट्स, और यहाँ पर एनर्जी भी बची है तो प्लस एनर्जी, ठीक है, तो reactant gives products plus energy. तो इसका मतलब क्या हुआ, ओके, जो रिएक्टेंट है, अब मैं यहाँ पर थोड़ा सा दिखा देता हूँ आपको, ओके, तो रिएक्टेंट की एनर्जी भाई साहब इतनी है, ठीक है, पर ये जब प्रोडक्ट बन, मतलब ये रिएक्टेंट जब प्रोडक्ट में बदल रहा है तब थोड़ी अमाउंट ऑफ एनर्जी दे भी रहा है, और मतलब क्या हो रहा है कि जो रिएक्टेंट है, ओके, या फिर ऐसे समझ लो प्रोडक्ट और ये जो एनर्जी थोड़ी बहुत है इसको मिला लेंगे, देखो ये प्रोडक्ट की एनर्जी है, ये छोटू पी, ये थोड़ी और उसमें एनर्जी मिला दी, ये ई, तो बन रहा है हमको, तो ये जो टोटल है ये इतनी है इक्वल टू रिएक्टेंट की एनर्जी, ओके, तो ये है भाई रिएक्टेंट की एनर्जी। अरे बाप रे, तो देखो रिएक्टेंट की एनर्जी ज्यादा है, इतनी है रिएक्टेंट की एनर्जी, प्रोडक्ट की एनर्जी इतनी सी है, तो रिएक्टेंट की एनर्जी ज्यादा है देन द प्रोडक्ट, ठीक है। बस मैं समझाने की कोशिश किया आपको ये थोड़े बहुत ब्लॉक से, क्योंकि इससे थोड़ा सा आसानी से सम-, आसानी से समझ में आ जाता है। तो हमेशा जब भी Chemical Reaction होगा तब रिएक्टेंट और प्रोडक्ट के बीच में एनर्जी डिफरेंस होगा, ठीक है, okay, in every Chemical Reaction difference in the energy between the reactants and the products is observed, ठीक है, difference in the energy between reactants and the products होता है, ओके, और ये डिफरेंस इन द एनर्जी होता है, इसीलिए मैं कह रहा हूं कि भाई साहब अब ये डिफरेंस कब होगा, कब होगा, सिंपल सी बात है ना, अगर रिएक्टेंट्स और प्रोडक्ट्स जो है, ओके, इन, इनके बीच इनकी जो एनर्जीज अगर सेम टू सेम होती तो एनर्जी डिफरेंस होता ही नहीं, पर हर एक Chemical Reaction में कुछ ना कुछ एनर्जी डिफरेंस होगा रिएक्टेंट और प्रोडक्ट में। वो क्यों आएगा? क्योंकि एक तो एनर्जी रिएक्टेंट के साथ मिली हुई होगी, या मतलब एक तो एनर्जी एब्जॉर्ब की गई होगी, ओके, नेट एनर्जी चेंज एक तो एब्जॉर्प्शन ऑफ एनर्जी होगा इन Reaction, या फिर, या फिर एनर्जी रिलीज की जाई होगी, okay, along with the products. तो नेट एनर्जी चेंज होगी या फिर रिलीज ऑफ एनर्जी। तो क्योंकि अब देखो दोनों भी कंडीशन में रिएक्टेंट और एनर्जी, ओके, ऐसा वाला हम लोग ने इक्वेशन देखा, देखो एक तो एनर्जी एब्जॉर्ब की जाएगी इन द Reaction या फिर एनर्जी रिलीज की जाएगी इन द Reaction. ओके, दोनों के केस में देखो E plus R gives P, देखो E plus R gives P, इसमें भी देखो रिएक्टेंट और प्रोडक्ट की एनर्जी में डिफरेंस है। वैसे ही R gives P plus E, तो R gives P plus E, इसमें भी देखो रिएक्टेंट और प्रोडक्ट की एनर्जी में डिफरेंस है। तो क्योंकि, क्योंकि हमेशा एनर्जी एक तो एब्जॉर्ब की जाएगी Chemical Reaction जब हो रहा है तब, या फिर रिलीज की जाएगी, इसीलिए रिएक्टेंट और प्रोडक्ट्स के एनर्जीज में भी डिफरेंस आता है। ठीक है, बात समझ में आ गई, बात क्लियर हो गई। बस यही चीज हमको थोड़ी बहुत समझनी थी। ओके, अगर इसी को अगर हम लोग ग्राफ के फॉर्म में भी अगर प्लॉट करें तो भी कैसे होगा ग्राफ, देखो ये अगर हम लोग ऐसे कुछ समझने की कोशिश करें, अब मैं दो ग्राफ बना देता हूं, एक तो होगा इस वाले के लिए, ऐसे टाइप के Reaction के लिए जहां पर नेट एनर्जी चेंज है, एब्जॉर्प्शन ऑफ एनर्जी, ओके, ऐसे वाले पहले वाले के लिए। तो इसमें अब मैं ग्राफ में ना ऐसे कर रहा हूं, अमाउंट ऑफ एनर्जी है ये, ठीक है, कुछ ऐसे मैंने स्केल से रख दिया है, ये जीरो है, जीरो से चालू किया सपोज हम लोग ने, ओके, या फिर छोड़ दो, चलो स्केल है कुछ, ओके, और ये है ना हमारा Reaction प्रोसीड हो रहा है, तो रिएक्टेंट्स बन रहे हैं प्रोडक्ट्स। तो जब लाइन ऐसे खिसकेगी ना तो इसका इसका मतलब है रिएक्टेंट्स प्रोडक्ट में बदल रहे हैं। ओके, तो शुरुआत में रिएक्टेंट की एनर्जी कुछ इतनी थी सपोज, ओके, अब इसके, इसके बारे में हम लोग बात कर रहे हैं ना, ये वाले Reaction के बारे में जिसमें एनर्जी, जिसमें नेट एनर्जी चेंज है, एब्जॉर्प्शन ऑफ एनर्जी, ठीक है, इसलिए वो रिएक्टेंट के साथ लिखा है मैंने। तो रिएक्टेंट की एनर्जी सपोज इतनी है, ठीक है, और इसमें एनर्जी एब्जॉर्ब मतलब ये और एनर्जी इसमें आएगी और प्रोडक्ट की एनर्जी बनेगी, करेक्ट। तो रिएक्टेंट में अगर और एनर्जी आएगी तो प्रोडक्ट की एनर्जी ज्यादा होगी ना, तो देखो ज्यादा होगी प्रोडक्ट की एनर्जी देन द रिएक्टेंट की एनर्जी, ठीक है। देखो रिएक्टेंट में एनर्जी आ रही है और फिर प्रोडक्ट की एनर्जी बन रही है, तो रिएक्टेंट की एनर्जी इतनी थी, इसमें और एनर्जी आएगी और प्रोडक्ट की एनर्जी बनेगी। तो देखो जब रिएक्टेंट टू प्रोडक्ट सफर चलेगा Chemical Reaction का, तो एनर्जी चेंज कैसी होगी, कम से ज्यादा, ठीक है, बात समझ में आ गई। वैसे ही उल्टा अगर हम लोग करेंगे इस वाले Reaction के लिए, ये वाला, ये वाला, ठीक है, थोड़ा सा मैं इसको हटा देता हूँ, समझ में आ जाएगा आपको, ये वाला। तो इसके केस में वैसे ही सेम स्केल लगा दी मैंने, ओके, अमाउंट ऑफ एनर्जी है ये भी। अब इसमें देखो रिएक्टेंट्स प्रोडक्ट्स में बदल रहा है और एनर्जी और, और इस Reaction में हो क्या रहा है, नेट एनर्जी रिलीज हो रही है। तो इसको हम लोग देखते हैं थोड़ा, इससे समझ में आ जाएगा। रिएक्टेंट की एनर्जी, ओके, इसके केस में क्या है, रिएक्टेंट की एनर्जी ज्यादा है देन द प्रोडक्ट्स, तो रिएक्टेंट की एनर्जी मैंने यहाँ पर प्लॉट कर दी सपोज, वो ज्यादा है, ओके, देन द प्रोडक्ट की एनर्जी, तो देखो रिएक्टेंट की एनर्जी मैंने ऊपर प्लॉट की, ओके, सपोज ये 10 20 30 40, तो सपोज ये 90 है, ये सपोज 50 है, ओके, तो रिएक्टेंट की एनर्जी ज़्यादा है देन द प्रोडक्ट्स ना, देखो रिएक्टेंट की एनर्जी ज़्यादा देन द प्रोडक्ट्स, ठीक है, तो रिएक्टेंट की एनर्जी मैंने ऊपर प्लॉट की ज़्यादा देन द प्रोडक्ट, प्रोडक्ट की नीचे प्लॉट की, ठीक है, तो रिएक्टेंट की एनर्जी ज़्यादा देन द प्रोडक्ट्स, ठीक है, तो ये ऐसे कुछ प्लॉट दिखेगा हमें, ओके, जब Reaction प्रोसीड हो रही है फ्रॉम रिएक्टेंट्स टू प्रोडक्ट्स। अब ये जब, ये जब सारी जो कहानी है, ये सब जो चल रही है, इसका मतलब तो आपको समझ में आ गया होगा कि जो मैंने सिंपल सी बात कही, जब भी Chemical Reaction होगा, इतना सारा महाभारत मैंने इसी चीज़ के लिए बताया आपको समझाने के लिए कि जब भी कभी Chemical Reaction होगा तब एनर्जी चेंज होगा। इस तरह से होगा कि भाई एक तो Chemical Reaction जब हो रहा है तब एनर्जी एक तो एब्जॉर्ब होगी, नेट एनर्जी चेंज एक तो एब्जॉर्प्शन ऑफ एनर्जी होगा या फिर रिलीज ऑफ एनर्जी होगा, ओके। दो, जब Chemical Reaction होता है, ओके, मतलब फिर भी, ओके, हमें अभी पहले भी देखा कि Chemical Reaction जब होगा तब कुछ एनर्जी एब्जॉर्ब भी होगी, कुछ एनर्जी रिलीज भी होगी, पर अगर नेट एनर्जी की बात करेंगे तो एक तो एनर्जी रिलीज होगी या फिर एब्जॉर्ब होगी। ये चीज बहुत अच्छे से समझना है, तभी जाके आगे बात बनेगी। तो अब जो भी एनर्जी रिलीज हो रही है या फिर एब्जॉर्ब हो रही है, जो नेट एनर्जी चेंज है ना, मैं बात कर रहा हूँ, उसके हिसाब से एक तो एनर्जी रिलीज होगी या फिर एब्जॉर्ब होगी, ओके। तो एनर्जी अगर रिलीज हो रही है, ओके, या फिर एनर्जी अगर एब्जॉर्ब हो रही है, ठीक है, तो वो एब्जॉर्ब या फिर रिलीज हो सकती है in the form of heat, ठीक है, एक हीट एक फॉर्म है ना एनर्जी का। अब अगर, अगर हीट की बात करें हम लोग, तो अगर हीट एनर्जी, अब मैं यहां पर लिख रहा हूं, हीट एनर्जी एब्जॉर्ब हो रही है या फिर हीट एनर्जी रिलीज हो रही है Reaction में, okay, net energy change Chemical Reaction का इस तरह से है कि भाई एनर्जी एब्जॉर्ब हो रही है in the form of heat या फिर एनर्जी रिलीज हो रही है इन द फॉर्म ऑफ हीट। तो इसके आधार पर Reaction दो टाइप्स के होते हैं, एक तो है Exothermic Reaction, दूसरा है Endothermic Reaction. अब देखना, जिस Reaction में नेट एनर्जी चेंज, ध्यान से समझना, जिस Chemical Reaction में रिएक्टेंट टू प्रोडक्ट जा रही है Reaction, इसमें नेट एनर्जी चेंज है absorption of energy, absorption of energy, ठीक है, रिएक्टेंट के बाजू में होगी, करेक्ट। अब थोड़ी देर पहले हम लोगों ने देखा था ना, अगर एब्जॉर्प्शन ऑफ एनर्जी है तो देखो, करेक्ट, नेट एनर्जी चेंज अगर एब्जॉर्प्शन ऑफ एनर्जी है तो रिएक्टेंट के बगल में ही एनर्जी है, करेक्ट, रिएक्टेंट प्लस एनर्जी होती है, गिव्स प्रोडक्ट, ठीक है। तो देखो reactant plus energy gives product, okay. तो नेट एनर्जी चेंज अगर एब्जॉर्प्शन ऑफ एनर्जी है तो हम लोग रिएक्टेंट के साइड में ऐसी एनर्जी लिखते हैं। क्यों लिखते हैं वो हम लोग ने छोटा सिंपल कैलकुलेशन देख के समझ भी लिया, ओके। तो अगर, अगर net energy change Chemical Reaction में ऐसा है कि भाई एनर्जी एब्जॉर्ब हो रही है in the form of heat, तो ऐसे Chemical Reaction को कहते हैं Endothermic Reaction. अब इसका उल्टा, तो अगर, अगर Chemical Reaction हो रहा है, मतलब Chemical Reaction हो रहा है और उसमें, उसमें नेट एनर्जी चेंज जो हो रही है वो है रिलीज ऑफ एनर्जी। तो रिलीज ऑफ एनर्जी मतलब प्रोडक्ट्स के साथ हम लोग एनर्जी लिखेंगे। देखो एब्जॉर्ब हो रहा है मतलब रिएक्टेंट के साथ लिखना है, ओके, रिलीज हो रहा है मतलब प्रोडक्ट के साथ लिखना है, सिंपल बात। अब ये बात भी समझ में आ गई थी कैसे, क्योंकि हम लोग ने देखा था ना थोड़ी देर पहले ही। देखो यहाँ पर जब एनर्जी रिलीज हो रही है, ओके, तो यहाँ पर देखो इस वाले एग्जाम्पल में रिएक्टेंट के पास तो कुछ एनर्जी नहीं है, एनर्जी का टर्म नहीं रहा है, तो सिर्फ reactant gives product plus energy, correct. जब एनर्जी, नेट एनर्जी चेंज जब है रिलीज ऑफ एनर्जी, ओके, तो जब नेट एनर्जी चेंज जब है रिलीज ऑफ एनर्जी, तब देखो सिर्फ रिएक्टेंट्स, एनर्जी टर्म नहीं है, gives product plus energy, okay, तो सिर्फ reactants gives products plus energy, ठीक है। अब ये जो एनर्जी है, ओके, ये हीट एनर्जी के फॉर्म में अगर एब्जॉर्ब हो रही है, मतलब जो नेट एनर्जी चेंज है Reaction में, ठीक है, वो इस तरह से है कि भाई heat energy absorb, sorry, heat energy release हो रही है, ओके, तो इस ऐसे टाइप के Reaction को कहते हैं Exothermic Reaction, ठीक है। किस से टाइप के, अगर, अगर Chemical Reaction में net energy change release of energy है in the form of heat, ठीक है, तो इसको कहते हैं Exothermic Reaction, ओके। तो इन्हीं चीजों को थोड़ा और सिंप्लीफाइड वर्जन में बोलने के लिए आप ऐसे भी बोल सकते हो कि ऐसे Reaction जिसमें सिर्फ, ऐसे भी बोल सकते हो सिंपली, ऐसे Reaction जिसमें एनर्जी, हीट एनर्जी एब्जॉर्ब हो रही है वो है भाई Endothermic Reaction, और ऐसे Reaction जिसमें हीट एनर्जी रिलीज हो रही है वो है Exothermic Reaction. बस इतने सिंपल शब्दों में भी बोल सकते हैं हम लोग, ओके। पर ये जो एनर्जी एब्जॉर्ब या फिर रिलीज हो रही है, ये आपको समझना है कि ये नेट एनर्जी चेंज के बारे में बात चल रही है, जिसके वजह से ये पूरा मैंने महाभारत रामायण बता दिया, ठीक है। तो इसी के साथ बच्चों हम लोग आए हैं इस वीडियो के एंड पर, और आई होप आपको चीज़ें समझ में अच्छे से आई होंगी, आपको मजा आया होगा पढ़ने में मेरे साथ, ओके। फिर भी मुझे ये चीज़ बिल्कुल बताना कमेंट सेक्शन में, मैं बिल्कुल वेट करूंगा। और जैसे कि आप सभी को पता है, LearnoHub मतलब फ्री है पर बेस्ट है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में इसी चैप्टर के बचे हुए कॉन्सेप्ट्स के साथ। तब तक के लिए पढ़ते रहना, stay tuned, bye bye and have a great day.